नमस्कार किसान भाईों हमारे चैनल भाग के विदाता में आपका स्वागत है आज हम इसराइली सिचाई पद्धती के बारे में जानकारी देने वाले हैं इस पद्धती में सभी प्रकार के फसलों जैसे नारिय, लंगूर, कीला वा निबू वरगी है सभी प्रकार के बागवानी फसलों में इसका उप्योग किया जा सकता है किसान भाईों यह जो पद्धती है, ड्रीप इरिगेशन पद्धती है जिसमें उबर, खाबर, धलान वाली जो, यह कम मिट्टी वाली जैमिम में भी इसका उप्योग किया जा सकता है किसान भाईयों ड्रीप इरिगेशन जो पद्धती होती है उसमें 1-4 लिटर प्रती घंटे पानी का डिश्चार्ज होता है जिससे क्या होता है पौधे के जड़ छितर में ही जाता है और पानी की बचचत होती है किसान भाईयों 50-70% अन्य इरिगेशन सिस्टम की तुन्ना में 50-70% जल की बचचत होती है इसमें जो बुन-बुन सिचाई करके औरुरक या फर्टिलाइजर या हर्भी साइट को दिया जाता है जिसे फर्टिगेशन या केमिगेशन कहते हैं इसमें ड्रीप सिचाई पद्धती में इसका दाब 2.5 kg cm होता है किसान भाईयों यह जो होता है ड्रीप सिचाई विधी जो होता है सर्फेस वह सब सर्फेस दोनों सिचाई पद्धती में दिया जा सकता है किसान भाईयों इस विधी में टपक टपक करके सिचाई किया जाता है किसान भाईयों इसमें जो है इसके जो लाप होते हैं पद्धी की व्रिद्धी वा उपज में बढ़गुत्ती होती है पद्धती में बहुत अच्छा सुधार होता है यह जो पद्धती है इसमें पानी स्रम वा उर्जा की बचत होती है इसमें मिट्टी की जरण भी बहुत कम होती है यह खर्पतवार को बहतर तरीके से नियंत्रण करता है और इसमें क्या होता है रोग वकिट वा बिमारियां नहीं लगती